सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
जय माता दी बंधु, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस बहुत ही खास वीडियो में, जो कि बहुत ही रिसर्च करके ज्योतिष शास्त्र के महान ग्रंथों से और बहुत मेहनत से बनाया गया है, सिर्फ आपके लिए, यानी कि तुला राशि वालों के लिए, अप्रैल, मई और जून 2020 के लिए। बंधुओं, अप्रैल, मई और जून में आपकी राशि वालों के लिए कुछ बड़ी घटनाएं इन तीन महीनों में हो सकती हैं, कुछ अच्छी घटनाएं और कुछ बुरी घटनाएं। इसलिए वीडियो के आखिर में हमने आपकी राशि के लिए कुछ सुझाव और कुछ उपाय भी बताए हैं, इसलिए आप वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि कुछ बुरी घटनाओं को टालने में आपको इससे मदद मिलेगी। बंधु, अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां हो तो हमारे इस चैनल के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हो सकता है कि हम आपकी उन कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पाएं, क्योंकि रोजाना हजारों की संख्या में हमारे पास कमेंट्स आती हैं, लेकिन हमारे अगले तुला राशि के वीडियो में हम उनका समाधान, यथासंभव समाधान करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। बंधुओं, ये वीडियो बहुत ही रिसर्च और मेहनत के साथ बनाया गया है, इसलिए जितना हो सके इस वीडियो को तुला राशि वाले बंधुओं के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपके एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बन सकती है, किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। अगर आप तुला राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बंधुओं, इस पूरे वीडियो में हमने आपको सारे भविष्यफल बताए हैं, चाहे वो पैसे के बारे में हो, प्रेम संबंध के बारे में हो, स्वास्थ्य के बारे में हो, करियर के बारे में हो, एजुकेशन के बारे में हो, सारी चीज़ें हमने आपको हमारे इस वीडियो में बताई हैं। आपको बता दें कि ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता, बल्कि कर्म पथ बताता है। और सही कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। ज्योतिष विद्या और आपका राशिफल आपको सही समय पर सही कार्य करने के बारे में ज्ञान देते हैं, ताकि आप सर्वाधिक लाभ उठा सकें। जिन वस्तुओं और घटनाओं की ईश्वर अनुमति नहीं देता है, उनको ना तो आप बदल सकते हैं और ना ही कोई और। तो बंधुओं, सबसे पहले आपको बताते हैं तुला राशि के वित्तीय भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में तुला राशि के जातक एवं जातिकाओं को उम्मीदों से कहीं अधिक धन संपत्ति का लाभ रहेगा। संबंधित आय के साधनों की बुनियाद को और अच्छा बनाने की कोशिशें जोर पकड़ती हुई रहेंगी, जिससे आगामी समय में बेहतर आय की स्थिति बनती हुई रहेगी। आप अपने व्यापारिक संबंधों को और सुगम बनाने के लिए कुछ प्रभावशाली नए नियमों को पेश करेंगे। हालांकि 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में और तेजी देने के प्रारूप को तैयार करने में व्यस्त रहेंगे। इस दौरान आप अपने पुराने व बेकार हो चुके उपकरणों को नवीनीकरण करने के लिए लगे हुए रहेंगे।
हालांकि लाभेश सूर्य का गोचर 14 अप्रैल से जून के मध्य मेष में मिथुन गत रहेगा, जिससे आपको मिले जुले परिणाम मिलते हुए रहेंगे। गुरु गोचरीय स्थिति के कारण आय भाव से अष्टम भाव रहेंगे, जो आपको व्यय को और बढ़ाने वाले रहेंगे। अर्थात वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के महीने आपको अर्थ व संपत्ति के मामलों में अच्छा लाभ देते हुए रहेंगे, जिससे आप अपने कामों को और मन लगाकर करने में लगे हुए रहेंगे। आपको बताते हैं आपके प्रेम और संबंध के भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के आए महीने तुला राशि के जातक व जातिकाओं के परिजनों व निजी संबंधों के लिए अनुकूल माहौल को बनाने वाले रहेंगे, जिससे घर परिवार में परस्पर चाहत व सहयोग की भावना प्रखर होती रहेगी। परिणाम स्वरूप घर में शुभ व सकारात्मक वातावरण बना हुआ रहेगा। आप परस्पर एक दूसरे की भावनाओं का आदर करते हुए अपने घर परिवार की गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए रहेंगे। हालांकि परिवार के किसी सदस्य को लेकर कुछ मतभेदों की स्थिति भी उभर सकती है, क्योंकि वह कुछ भू संपत्ति के मामलों को पुनः उठा सकते हैं, जिसे आप उनकी बातों से असहमत रहेंगे। हालांकि आपकी मंशा विवादों को सुलझाने की बनी हुई रहेगी। यद्यपि कोई तीसरा व्यक्ति, चाहे वह नजदीकी ही क्यों ना हो, कुछ न कुछ पेंच फंसाकर विवादों को सुलझाने से रोकते रहेंगे। अतः घर परिवार के मामलों को अधिक तूल ना दें, उचित अनुचित का विचार कर उन्हें अवश्य सुलझा लें, क्योंकि भावगत शुभ और अशुभ दोनों ही तरह के ग्रहों का प्रभाव बना हुआ रहेगा। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह माह ठीक रहेंगे, किंतु सूझबूझ भी बहुत जरूरी रहेगी। अब बताते हैं आपके स्वास्थ्य के भविष्यफल के बारे में। 2020 के यह महीने यानी कि अप्रैल, मई और जून तुला राशि के जातक व जातिकाओं के तन की तंदुरुस्ती को बढ़ाने वाले रहेंगे। यदि आपको उम्रगत कोई पीड़ाएं व बीमारियां हैं तो भी उनके समाप्त या फिर कम होने की पूरी स्थिति बनी हुई रहेगी। नवयुवक व युवतियों को अपने सेहत को पुष्ट व सुगठित करने की समस्याएं, संभावनाएं बनी हुई रहेंगी। उनका मन अपने कामों में लगा हुआ रहेगा। साथ ही सेहत के चुस्त व दुरुस्त रखने के लिए अनुशासित रहते हुए खान पान के स्तर को भी बनाने की जरूरत रहेगी। हालांकि आपको वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन माहों में काम के साथ शारीरिक आराम को भी ध्यान में रखकर चलने की जरूरत रहेगी, क्योंकि राशि स्वामी शुक्र वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में अप्रैल 9 को वृष स्वराशिगत गोचर करते हुए पहुंच जाएंगे।
आपकी राशि से गुरु व शनि चतुर्थ भावगत गोचर करते हुए रहेंगे, जिससे सेहत अच्छी बनी हुई रहेगी। वैसे शनि आपके लिए मित्र हुआ करते हैं, इससे कोई बड़ा नुकसान नहीं रहेगा। हालांकि आपको वर्ष 2020 के अप्रैल, मई और जून के इन महीनों में यात्राओं में जाने की स्थिति बनी हुई रहेगी। इस दौरान आपको मौसम आदि कारणों से स्वास्थ्य में नमी की स्थिति हो सकती है। आपको बताते हैं आपके शिक्षा एवं ज्ञान के भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने तुला राशि के जातकों और जातिकाओं के शिक्षा व ज्ञान के मामलों में अच्छे अवसरों से युक्त रहेंगे। आप अपने कामों को और भी तेजी के साथ करने के लिए उत्साहित बने हुए रहेंगे। चाहे आप अध्यापक हो या फिर छात्र, शिक्षा व ज्ञान के क्षेत्रों में आपकी व्यस्तता बनी हुई रहेगी, जिसे आपको इन महीनों में अप्रैल, मई और जून में चाहे वह प्रतियोगी क्षेत्र हो या फिर प्रबंधन, निर्माण व तकनीक ज्ञान के क्षेत्र हो, आपको सफलता मिलती हुई रहेगी। हालांकि गणित, विपणन, विक्रय व कंप्यूटर आदि के संबंधित क्षेत्रों में आपको व्यापक सफलता के लिए पहले से अधिक मेहनत की जरूरत बनी हुई रहेगी, जिससे कोई प्रतियोगी क्षेत्रों में आपकी अच्छी बढ़त की स्थिति बनी हुई रहेगी। यदि आप खेलकूद और मनोरंजन के आयोजनों में प्रतियोगी के रूप में आवेदन देने के इच्छुक हैं तो प्रयासों को तेज करें। उच्च मुकाम की संभावनाएं बनी हुई रहेंगी। वैसे ग्रहीय गोचर के द्वारा यह ज्ञात हो रहा है कि आपको अपने शिक्षा व ज्ञान के क्षेत्रों में बड़ी सावधानी से अध्ययन करने व मामलों को समझने में लाभ रहेगा, क्योंकि लापरवाही हानिप्रद रहेगी। आपको बताते हैं आपके करियर और व्यवसाय के भविष्यफल के बारे में। 2020 के अप्रैल, मई और जून के यह महीने तुला राशि वाले जातक व जातिकाओं के लिए करियर एवं व्यवसाय के क्षेत्रों में सफलताओं से भरे हुए रहेंगे। अर्थात आप कई क्षेत्रों में निर्णायक मोड़ पर पहुंचने वाले रहेंगे। हालांकि करियर के प्रति आपको और भी सजग होकर चलने की जरूरत बनी हुई रहेगी। वैसे कर्म भावगत शुभाशुभ ग्रही प्रभाव होने से व्यावसायिक जीवन में कुछ चुनौतियों की स्थिति बनी हुई रहेगी। चुनौतियों से निपटने के लिए आपको सृजनात्मक सोच व प्रबंधन का सहारा लेने की जरूरत रहेगी, क्योंकि गुरु व शनि दोनों की दृष्टि आपके कार्मिक व करियर तथा व्यवसाय के क्षेत्रों में बनी हुई रहेगी। गुरु जहां सफलता के लिए रास्ते निर्मित करते रहेंगे, वहीं शनि कुछ समस्याओं के संकेत देकर सावधानी से आगे बढ़ने के लिए कहेंगे। वैसे ग्रहीय गोचर आपको वर्ष 2020 के अप्रैल, मई एवं जून के महीनों में आपके कामों को खराब करने वाले नहीं रहेंगे। फिर भी आप एहतियात के तौर पर नियमों व अनुशासनों को बनाए रखेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलता हुआ रहेगा और कारोबारी बुनियाद परंपरागत तरीके से चलती हुई रहेंगी।
आपको बताते हैं आपके लिए कुछ उपयोगी उपाय एवं सुझाव के बारे में। आपको शनिदेव के मंदिर जरूर जाना चाहिए। तिली के तेल में काले तिल डालकर उस पर अर्घ देकर शनिवार के दिन ये अर्घ आपको सूर्यास्त के बाद में देने हैं और शनि भगवान के मंदिर तेल का दीपक जरूर जलाकर आएं। शनि चालीसा का पाठ करें और अपने गले में शनि यंत्र लॉकेट जरूर धारण करें, जिससे आपके मन में सकारात्मक प्रभाव आएगा और आपके सभी कार्य पूर्ण होते चले जाएंगे। Tula Rashi वालों को शनि की ढैया लगने की वजह से 24 जनवरी से Tula Rashi वालों पर शनि की ढैया लग चुकी है और तब से आपको थोड़ी सावधानी रखनी है। उसके आसपास के समय में आपको वाहन चलाते समय विशेष ध्यान रखना है। दुर्घटना का खतरा बना हुआ है। कुछ सावधानियां आपके जीवन में आपको रखने की बहुत आवश्यकता रहेगी, वरना सर्जरी का योग उस समय जरूर बनेंगे और शनिदेव कुछ न कुछ प्रभाव आपके जीवन में जरूर डालेंगे, इसलिए उस समय थोड़ा सा सजग रहें। बाकी शनि की ढैया आपके लिए इतनी दुष्प्रभावशाली नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। मच्छमणि को यदि आप अपने गले में धारण करते हैं तो मच्छमणि शनि भगवान की कृपा से आपके जीवन में सभी समस्याओं को दूर करेगी और आपके जीवन में आ रही कोई भी समस्या का आपको पहले से आभास हो जाएगा और आप सचेत हो जाएंगे। मच्छमणि बहुत ही चमत्कारिक है और इसका प्रभाव बहुत देखने को मिलता है, इसलिए आप भी मच्छमणि को जरूर धारण करें और अपने जीवन में आ रहे शनि के कुप्रभाव से मुक्ति पाएं। पीपल के वृक्ष में आपको रोज जल डालना है, पीपल की पूजा करना है। यदि आपके घर के आसपास कोई पीपल नहीं है और कोई जगह आपको दक्षिण दिशा में दिखाई देती है तो आपको पीपल का वृक्ष जरूर लगाना है। ऐसा करने से जैसे जैसे वो वृक्ष बढ़ेगा, आपके घर में, आपके जीवन में सफलता, संपन्नता आती चली जाएगी और जो भी प्रकार की समस्या आप जीवन में झेल रहे हैं उन सभी से आपको मुक्ति मिलेगी। सात मुखी रुद्राक्ष को आपको अपने गले में जरूर धारण करना चाहिए। धारण करने से पहले उसे पंचामृत में भिगोकर थोड़ी देर के लिए, घंटे दो घंटे के लिए ज़रूर रखें, जिससे वो थोड़ा सा अभिमंत्रित हो जाएगा और इसके परिणाम आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। सोमवार के दिन आपको इस रुद्राक्ष का धारण करना है या फिर आप शनिवार के दिन भी इस रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। तो बंधुओं, ये था बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो Tula Rashi के लिए अप्रैल, मई और जून के लिए। जितना हो सके इस वीडियो को Tula Rashi वाले बंधुओं के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे अगले वीडियो में हम उनका समाधान करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। अगर आप इस तरह के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।